हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं आपका favourite channel garden Gyan. Thank you. नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। गुलाब एक बहुत ही बेहतरीन और खूबसूरत फूल है और उसे हर कोई ग्रो करना चाहता है, लेकिन आपका गुलाब में अगर ग्रोथ रुक गया है और फ्लावर नहीं आ रहा है तो ये वीडियो उनके लिए है। आइए देखते हैं। गुलाब का पौधा आपका जितना पुराना है उतना फ्लावरिंग करता है और आपको देखना है कहीं आपका कोई ब्रांच सूख तो नहीं रहा है, सूखता हुआ अगर नीचे आ रहा है, ये देखिए जैसे कि मेरा हुआ है, ऐसा अगर आपको दिखे तो उसे आपको तुरंत हटा देना चाहिए काट के। कोई भी शार्प प्रूनर लीजिए अच्छा सा और काट दीजिए। और कटिंग के बाद चेक कीजिएगा वो एरिया आपको ग्रीन दिखना चाहिए, ब्लैक नहीं। और जो देखिए पत्ते का सामने का हिस्सा जो भी सूख जाता है या फिर हेल्दी नहीं लगता है, उसे भी आप काट दीजिए। काटने से क्या होता है दोस्तों, ये जो नोड एरिया है वो एक्टिव हो जाता है और उससे नया सूट आ जाता है। ये हर प्लांट में आप चेक कीजिए, हर ब्रांचेस, और उनको सब हटाइए आप। इसको तो लाइट प्रूनिंग बोलते हैं, हल्का हल्का काटिए आप अभी, और डीप प्रूनिंग आप अक्टूबर में कीजिएगा। और ये देखिए ग्रीन कलर का जो मोटा सा ब्रांच देख रहे हैं आप, वहाँ से फूल लेना चाहिए। और जो ब्रांच सूख गया है या फिर ग्रीन नहीं दिख रहा है, ये देखिए ये सब, इनसे फूल लेने पर भी अच्छा नहीं आएगा फ्लावर का क्वालिटी, उसका शेप, साइज, कलर ये सब अच्छा नहीं आएगा। इसीलिए आप हेल्थी ब्रांच से ही फ्लावर लीजिएगा। और ये सब ब्रांच को आपको अक्टूबर में डीप प्रूनिंग करना पड़ेगा, जब आपके एरिया में ओस गिरे या फिर टेम्परेचर 30 डिग्री के अंदर आ जाए तो ये काम करना चाहिए। ये देखिए यहाँ से इसको नहीं काटना है। और नीचे से जॉइंट के एरिया से देखिए ये ग्राफ्ट एरिया है, यहाँ से जो भी सूट आएगा उसमें बहुत बड़ा साइज का फ्लावर और हेल्थी फ्लावर मिलेगा। इसको भी काट देना है आपको, लेकिन ये काम सब करना है अक्टूबर में। मैं बार बार बोल रहा हूँ, अभी नहीं काटना है। और इसको यहाँ से ये नोड एरिया सब एक्टिव हो जाएंगे और वहाँ से सूट आ जाएगा।
अभी मैं प्लांट को साफ़ सुथरा और जो माइनर प्रूनिंग है उसे कर रहा हूँ। बस ऊपर ऊपर से उसको काटना है। अभी दोस्तों डीप प्रूनिंग करने में ख़तरा भी रहता है क्योंकि टेम्परेचर अभी हाई है और उसके लिए गुलाब के लिए ठीक एनवायरनमेंट भी होना चाहिए प्रूनिंग के लिए। उसके बाद फटाफट ग्रोथ आ जाता है। ये देखिए, ये एक अनहेल्थी ब्रांच है, इसको भी मैं अभी हटा रहा हूँ। देखिए ब्रांच को मैं दिखा रहा हूँ आपको। देखिए बहुत सारे ब्लैक स्पॉट है इसमें और आधा सूख गया है, आधा में ग्रीन कलर है। ऐसे ब्रांचेस से आप फूलों की उम्मीद मत रखिए, फूल आएंगे भी तो क्वालिटी अच्छा नहीं आएगा। और देखिए ऊपर का भी टिप गुलाब का सूखने लगता है, पत्ता, बर्ड्स, ये सब ऐसा दिखे तो आप उसको भी काट दीजिए। काटने से दोस्तों नोड एरिया सब एक्टिव हो जाते हैं। और देखिए ऊपर ऊपर से अभी फूल लीजिए, चाहे फूल का साइज छोटा हो, कलर अच्छा ना हो, चलेगा। माइनर प्रूनिंग करने के बाद ये सब देखिए, ये रिजल्ट मिला है मुझे। और नए सूट जब भी आने लगे आप इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कीजिए। यहाँ से जब सूट आएंगे तो मज़ा लगेगा फ्लावर लेने में। और फंजीसाइड का आप अभी रेगुलर स्प्रे कीजिए। और ये देखिए, ये एक टहनी उसके ऊपर आ गया है। ऐसे क्रॉस जो ब्रांच आए उसे आपको हटाना है, वो दूसरे ब्रांच को डिस्टर्ब करता है। उनमें से आप चूज कीजिए नया वाला कौन है, पुराना कौन है। नया को रखिए और पुराना जो सूट है उसे आप हटा दीजिए। नए ब्रांचेस में आपको बहुत अच्छा फूल मिलता है। गुलाब का पौधा आपका जितना पुराना होगा, ये ग्राफ्ट एरिया उतना मोटा चौड़ा होगा और वहाँ से नया सूट आने का चांस और हेल्थी सूट आने का चांस बहुत बढ़ जाता है, अच्छा आता है। ये देखिए यहाँ पे काटने के बाद ये सब एक्टिव होके कैसे ग्रो किए हैं। ये डायग्राम काट के मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये डीप प्रूनिंग आपको अक्टूबर के फर्स्ट वीक में करना है। और अभी ये देखिए, ये जुलाई का है। जुलाई में भी कितना सारे फूल आए हैं। देखिए ये ऊपर ऊपर से मैं फूल ले रहा हूँ। गुलाब हैवी फीडर होता है दोस्तों, उसको प्रूनिंग के बाद आप गोबर खाद, एनपीके, बोन मिल ये सब देना चाहिए। गुलाब के ऊपर मेरे बहुत सारे वीडियो हैं दोस्तों, वो आप नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिएगा। गुलाब पर ज़्यादा फूल कैसे लाएं और कंप्लीट केयर ऑफ Rose ये सब। और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये मेरा रिक्वेस्ट है। फिर जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।